सो हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग का रहने वाला है lecture number 11 of GK PYQ SERIES PART 3, जिसमें कि हम नए 20 क्वेश्चंस देखने वाले हैं important for our SSC exams. And before starting I hope कि सभी लोग पिछले जो लेक्चर्स हैं उनको रिवाइज कर लिए होंगे, सो that कि आप आगे बढ़ रहे हैं इससे पहले कि आप ये इंश्योर कर लें कि आपने जो पीछे की चीज़ें पढ़ी हैं वो आपको पूरी तरह से कंठस्थ हो गई हैं, because आगे बढ़ना उतना इंपॉर्टेंट है जितना पीछे की चीज़ों को समेटना भी है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। First question is fire altars were found in which of the following groups of Harappan cities. Harappa नगरों के निम्नलिखित में से किस समूह में अग्नि अल्टर पाए गए थे? अग्नि अल्टर अगर मैं बात करूँ तो इनको हिंदी में वेदी बोलते हैं, जिसमें कि हम यज्ञ हवन वगैरह करते हैं ना, तो उसको इस तरह से जो होता है, ठीक है, जिसमें यज्ञ वगैरह किया जाता है, हवन वगैरह, तो उसको वेदी बोलते हैं। कहाँ पे मिले थे हमें? कालीबंगान, लोथल, बनावली, चन्हुदड़ो, मोहनजोदारो हड़प्पा एंड मोहनजोदारो धोलावीरा। सही आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, कालीबंगान एंड लोथल। अब हड़प्पा के बारे में हम क्या क्या पढ़ चुके हैं उसको जल्दी से रिवाइज करते हैं। 2500 से लेकर सेवनटीन फिफ्टी, सेवनटीन फिफ्टी बीसी, यानी कि 2500 बीसी से लेकर 1750 बीसी तक ये फ्लरिश किया था। इसका जो मैच्योर हम बोल सकते हैं फेस था हड़प्पन जो सिविलाइजेशन था। हड़प्पन सिविलाइजेशन क्यों बोलते हैं? Because इसमें जो सबसे पहली साइट मिली वॉज हड़प्पा। फिर अगर हम बात करें, अगर ओवरऑल बात करें इसकी सबसे बड़ी settle, sorry site that is Mohenjodaro. India में अगर बात करें कि सबसे बड़ी सैटेलाइट क्यों निकल रहा है बार बार मुझसे, बड़ी सबसे साइट कौन सी है? That is Rakhigarhi in Haryana. और जो सबसे ओल्डेस्ट है वो भिराना है, ओल्ड ये भी हरियाणा में है, भिराना ओल्डेस्ट है, ठीक है, एंड लार्जेस्ट इन इंडिया अगर हम बात करें तो राखीगढ़ी है। क्लियर। तो और हमने क्या पढ़ा था इसके नॉर्दर्न मोस्ट, सदर्न मोस्ट ये सब पढ़ा था कि नॉर्दर्न मोस्ट इसकी साइट है मांडा, सदर्न मोस्ट है दैमाबाद, ईस्टर्न मोस्ट है आलमगीरपुर यूपी में, ये जम्मू में, ये महाराष्ट्र में, एंड सबसे वेस्टर्न मोस्ट है सुल्तानगढ़, और जो कि बलूचिस्तान पाकिस्तान में पड़ता है। ये हमने चीज़ें देखी थी। हमने ये देखा था कि ये ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन है। ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन इसको क्यों बोलते हैं? Because यहाँ पे लोग ब्रॉन्ज यानी कांसे का यूज़ करते थे। ब्रॉन्ज is an alloy, ये एक मिश्र धातु है कॉपर और टिन की। फिर हमने इसमें यह भी पढ़ा था कि it was an urban civilization. और ये हमें कैसे पता चलता है कि ये शहरी लोग थे? Because इनका आप टाउन प्लानिंग देख लीजिए, ठीक है, टाउन प्लानिंग जो कि सबसे इंपॉर्टेंट एक तरह से एविडेंस है कि लोग अर्बन सिविलाइज्ड थे, अर्बन सिविलाइजेशन था ये। एंड सिर्फ टाउन प्लानिंग नहीं है, और भी बहुत सारी चीज़ें हमने देखी थी, जैसे कि हमें ग्रेट ग्रैनरी मिली, विशाल अन्नागार मिला। कहाँ पे ग्रेट ग्रैनरी मिली हमें? मोहनजोदारो में। मोहनजोदारो में ही, और जो कि सबसे बड़ा बिल्डिंग था पूरे हड़प्पन सिविलाइजेशन का, ठीक है। ग्रेट बाथ, विशाल स्नानागार मिला जहाँ पे स्पिरिचुअल बाथ हुआ होता था, ठीक है। और हमने ये देखा कि किस तरह से दो पार्ट्स में डिवाइडेड रहते थे जितने भी हमारे थे साइट। एक को बोलते थे ऊपर वाले को सीटाडेल, जो हायर होता था वेस्टर्न साइड में होता था सीटाडेल, या फिर एक्रोपोलिस के नाम से भी जाना जाता है ये। एंड the lower town एकमात्र साइट थी जो तीन पार्ट में डिवाइडेड थी, सारी चीज़ें हम देख चुके हैं। एकमात्र साइट थी जो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड थी, and that was Sutkagen Dor, sorry Sutkagen Dor बोल रहा हूँ, सुक्ता गंडोर तो ईस्टर्न मोस्ट साइड है, धौलावीरा गुजरात में, ठीक है, धौलावीरा जो कि गुजरात में है। और धौलावीरा के रिगार्डिंग याद रखना, जब भी कुछ वाटर से रिलेटेड आ जाए कि सबसे बड़ा वाटर रिजर्वायर कहाँ है, जहाँ भी इस तरह से वाटर दिख जाए सीधे धौला धौलावीरा मारना आपको। टाउन प्लानिंग की अगर बात करें तो क्या था टाउन प्लानिंग में? ग्रिड सिस्टम देखने को मिलता है, जहाँ पे रोड्स एक दूसरे को 90 डिग्री में कट करती हैं। ये टाउन प्लानिंग का एक फीचर है। यहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि किस तरह से वो एक ड्रेनेज सिस्टम, बहुत प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम देखने को मिलता है कि सब घरों का जो पूरा वेस्ट मटेरियल था एक कॉमन कंड्यूट में जाता था, कॉमन एक तरह से ड्रेनेज पैटर्न, ड्रेनेज था, ठीक है। तो ड्रेनेज पैटर्न यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसमें ये पता चलता है कि भाई ये लोग अर्बन सिविलाइज थे। तो काली बंगान की अगर हम बात करें, कहाँ है? राजस्थान में। और काली बंगान में हमें बैंगल्स यानी कंगन मिले हैं। और काली बंगान का एक्चुअली मतलब भी काले बैंगन, बैंगन का मतलब होता है बैंगन नहीं, बैंगल्स, ठीक है, वो आए वाला बैंगन नहीं। तो काली बंगान ये है राजस्थान में and it is known for the black bangles, ठीक है। टॉकिंग अबाउट लोथल, ये तो आप I hope समझ गए हैं कि ऑल्टर क्या होते हैं, ठीक है। लोथल की अगर बात करें तो Lothal is the ancient, considered as the ancient port. Port क्यों? Because ये कोस्ट पे लोकेटेड था गुजरात में, एंड यहाँ पे शिप्स वगैरह रुकते थे, बनते थे, तो it was a dockyard, ठीक है, it was a dockyard. यहाँ पे अगर हम बात करें, लोगों का डबल बरियल होता था, यानी कि मेल और फीमेल बगल में बरी किए जाते थे, दफनाए जाते थे। हड़प्पा में अगर बात करें, जो कि एक हड़प्पन सिविलाइजेशन की साइट है, यहाँ पे हमें कॉफिन बरियल देखने को मिलता है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। बनावली अगर बात करें राजस्थान में, और बनावली में सबसे पहले हमें बारले के एविडेंसेस मिले हैं, बारले के एविडेंसेस मिले हैं, प्लस यहाँ पे हमें एक प्लो भी मिला है टेराकोटा का बना हुआ। चन्हूदड़ो की अगर बात करें तो इसमें ये हमने पढ़ा था कि it is the only city without citadel, जिसमें कि सीटाडेल नहीं है। सीटाडेल क्या होता है, अभी मैंने आपको बताया कि जो ऊपर की साइड होता था, वेस्टर्न साइड में हायर होता था, ठीक है, उसको सीटाडेल बोलते थे। और यहाँ पे भी फोर्टिफिकेशन हुआ रहता था, और यहाँ पे भी फोर्टिफिकेशन यानी कि जो किलाबंदी हम बोल सकते हैं हुआ करती थी दोनों में। तो तीन, ज़्यादातर सब दो पार्ट में डिवाइडेड थे, citadel and the lower town. Lower town को कुछ नहीं बोलते, लोअर टाउन ही बोलते हैं। और ये एकमात्र साइट थी जो तीन पार्ट में डिवाइडेड थी, धोलावीरा, और ये एकमात्र साइट थी जिसमें सीटाडेल था ही नहीं। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं question number second, Rangaswamy cup is associated with which game? Rangaswamy cup किस खेल से संबंधित है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो इस खेल की अगर बात करें तो ये हॉकी है, ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे सही आंसर होगा। हॉकी के कुछ और अगर हम यहाँ पे कप्स एंड ट्रॉफीज़ की बात करें तो यहाँ पे जैसे आपने नाम सुना होगा आगा खां कप होता है एक, ठीक है, बेटन कप होता है, ठीक है, बेटन कप। क्रिकेट की बात कर लेते हैं, इसमें तो बहुत सारी ट्रॉफीज़ होते हैं, लेकिन जो आपसे एग्जाम में पूछता है वो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ C K Naidu trophy, Irani trophy, Deodhar trophy, Duleep trophy और रणजी ट्रॉफी। तो I hope सभी ने सुना ही होगा, ठीक है, रणजी ट्रॉफी। और ये पूछता भी नहीं ज़्यादा क्योंकि ऑलमोस्ट सबको पता रहता है, ठीक है। टॉकिंग अबाउट फुटबॉल, तो फुटबॉल में जैसे डूरंड कप हो गया, मेरडेका कप हो गया, ठीक है, Merdeka cup, Rovers cup, <coughs> Sorry, Santosh trophy, Santosh trophy, तो ये सब रिलेटेड है फुटबॉल से। चलिए बैडमिंटन के बताइए, बैडमिंटन के अगर आप रिकॉल कर सकते हैं तो बैडमिंटन के। और एक मैं आपसे पूछता हूँ, एजरा कप किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? एजरा कप, तो बैडमिंटन की अगर बात करें तो नारंग कप हो जाएगा जो इंडिया में प्ले किया जाता है, ठीक है। एंड इंटरनेशनली अगर हम बात करें तो थॉमस कप, उबेर कप, जो पिछला वाला जो थॉमस कप है वो इंडिया नहीं जीता था, आपको पता होना चाहिए, बिकॉज थॉमस कप और उबेर कप, ये मत समझना थॉमस कप मेल और थॉमस कप फीमेल अलग अलग होता है ना, मेल वाला ही होता है थॉमस कप। जो बैडमिंटन का टूर्नामेंट मेल वाला होता है उसको थॉमस कप बोलते हैं, जो फीमेल वाला होता है उसको उबेर कप अलग से बोलते हैं। एजरा कप की बात करें तो ये पोलो से रिलेटेड है, जो खेलते वक्त कौन मरा था? कुतुबुद्दीन ऐबक, जिसको चौगान के नाम से भी हम जानते हैं। आगे बढ़ते हैं। How many components of bacterial flagella have, जीवाणु कशाभिका में कितने घटक होते हैं? ये बैक्टीरियल फ्लैगेला यानी कि ये जीवाणु का कशाभिका होता क्या है? तो जो बैक्टीरिया होते हैं तो उन वो उनको मतलब मोटिलिटी प्रोवाइड करता है, यानी कि उनको मूव करने में हेल्प करता है ये बैक्टीरिया। और ऐसा नहीं कि सारे टाइप ऑफ बैक्टीरियाज में होते हैं, सर्टेन टाइप ऑफ बैक्टीरियाज में होता है ये। बैक्टीरिया के रिगार्डिंग हमने क्या पढ़ा है कि ये हमारे होते हैं क्या, प्रोकैरियोट्स होते हैं। प्रोकैरियोट्स होते हैं मतलब कि इनमें न्यूक्लियस नहीं होता है, इनमें बहुत सारे सेल ऑर्गेनल्स नहीं होते। हमने देखा था प्रोकैरियोट्स यूकैरियोट्स में यही डिफरेंस होता है कि प्रोकैरियोट में नहीं होता है न्यूक्लियस, यूकैरियोट में होता है। प्रोकैरियोट में बहुत सारे सेल ऑर्गेनल नहीं होते, यूकैरियोट में होते हैं, लेकिन दो सेल ऑर्गेनल ऐसे हैं जो कॉमन होते हैं प्रो में भी और यू में भी, वो है माइटोकॉन्ड्रिया एंड राइबोसोम, वो ध्यान रखना, ठीक है। इनका जो सेल वॉल होता है वो किसका बना होता है? पेप्टिडोग्लाइकन का बना होता है, ये कई बार हम लोग देख चुके हैं। ग्लाइकोकैलिक्स का जो पूरा कवरिंग होता है वो ग्लाइकोकैलिक्स का होता है, इनका जो बैक्टीरियाज होते हैं, ठीक। तो यहाँ पे अगर बात करें तो बैक्टीरियल फ्लैगेला का स्ट्रक्चर कुछ ये है। ये जो ग्रीन टेल टाइप आप देख रहे हैं, it is called as filament. ये जो पूरा स्ट्रक्चर है ये, इसको बोलते हैं बेसल बॉडी, ठीक है। ये जो यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है इस पर आप फोकस मत करिए, जो यहाँ पे मैं बता रहा हूँ सिर्फ उस पर फोकस करिए बिकॉज उतना इंपॉर्टेंट है। ये बेसल बॉडी हो गया एंड ये जो फिलामेंट को बेसल बॉडी से कनेक्ट कर रहा है इसको बोलते हैं हुक। तो इसमें टोटल हो गए कितने पार्ट्स? ऑप्शन नंबर डी, तीन पार्ट्स हो गए इसमें total. Question number fourth, who will cause every year annual financial statement to be laid before the legislative assembly of the state? प्रत्येक वर्ष वार्षिक वित्तीय विवरण राज्य के विधानसभा के समक्ष कौन रखवाएगा? कौन रखवाएगा? अगर मैं आपसे, चलो हो सकता है कि थोड़ा सा आसान क्वेश्चन हो, हो सकता है बता दें, लेकिन मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछता हूँ अच्छा कि इसमें कौन सा आर्टिकल इन्वॉल्व है, कौन सा अनुच्छेद है। तो पहले तो इसको देख लो कि आंसर गवर्नर होगा, राज्यपाल। कैसे? आर्टिकल 112 इसकी बात नहीं करता है। आर्टिकल 112 बात करता है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट की ही करता है, वार्षिक वित्तीय विवरण की ही करता है, जो यहाँ पे लिखा हुआ है, जो आपसे पूछा हुआ है।
लेकिन ये पार्लियामेंट के लिए बात करता है कि भाई पार्लियामेंट में एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट को रखेगा देश का राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट नहीं। President shall cause to be laid before both the houses of parliament the annual financial statement which consists of what, receipts and expenditure. Receipts का मतलब है कितना इनकम आ रहा है, एक्सपेंडिचर का मतलब कितना जा रहा है, खर्चा कितना है, वो सब इसमें लिखा होता है। इसी को हम सिनोनिमसली बोल देते हैं प्यार से बजट, बट एक्चुअल में बजट वर्ड कहीं पे भी कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है। Actually article 112 mentions annual financial statement. अब इसमें रेसीट्स एक्सपेंडिचर वो हम पढ़ चुके हैं, अगर आपको याद आ रहा हो इकोनॉमिक्स वाले में। Revenue receipt, capital receipt, revenue expenditure, revenue sorry capital receipt, capital expenditure पढ़ा था ना हम लोगों ने पूरा कि भाई दो पॉकेट्स होती हैं, तो वही है एक्चुअल में ये। इसी तरह स्टेट में भी होता है हमारा आर्टिकल नंबर, अब पता है कैसे इसको हम लोगों ने आर्टिकल भी याद आई थिंक अभी नहीं बताया ना मैंने, देखो ध्यान से समझना, 78 से लेके, ठीक है, या फिर 79 से कर लो, 79 से लेके 111 तक, ठीक है, जो भी आपका आर्टिकल है कंटेम्प्रेरी उसमें आपको 89 जोड़ देना और कंटेम्प्रेरी स्टेट लेजिस्लेचर का आर्टिकल मिल जाएगा, ठीक है। जैसे आर्टिकल 79 बोलता है there shall be a what, there shall be a parliament of India. तो पार्लियामेंट का एक तरह से स्ट्रक्चर दिया होगा, पार्लियामेंट में क्या आएगा, लोकसभा आएगा, राज्यसभा आएगा, प्रेसिडेंट आएगा, पार्लियामेंट में यही आता है हमारा, ठीक है। सिमिलरली आप इसमें 79 में 89 जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, 168। ये बोलता है there shall be a state legislature for every state, ठीक। ऐसे ही और उसके बाद 112 ऑनवर्ड्स से लेके 123 तक, से लेके 123 तक आपको क्या करना है, आपको 90 ऐड कर देना है, ठीक है, आपको 90 ऐड कर देना। जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है annual financial statement of parliament, मुझे पता है अनुच्छेद 112 में दिया हुआ है, मैं क्या करूँगा, मैं सीधे इसमें 90 जोड़ दूंगा। अनुच्छेद 202 क्या दिया हुआ होगा इसमें, annual financial statement of every state which shall be laid by governor, क्योंकि हमने ये चीज़ पढ़ी थी कि प्रेसिडेंट जैसे होता है हमारा सेंटर में, वैसे ही स्टेट में होता है, हर स्टेट में गवर्नर जिसको राज्यपाल बोलते हैं। जिस तरह से प्राइम मिनिस्टर होता है सेंटर में, उस तरह से चीफ मिनिस्टर होता है हर स्टेट में। बस आपको कंपेयर कर लेना, जिस तरह से लोअर हाउस होता है लोकसभा पार्लियामेंट में, वैसे ही लेजिस्लेटिव असेंबली होती है हमारी हर स्टेट में। जिस तरह राज्यसभा अपर हाउस होता है पार्लियामेंट में, वैसे लेजिस्लेटिव काउंसिल विधान परिषद होती है upper house in the state legislature. लेकिन ये ज़्यादातर जगहों में आपको सेम मिलेगा, बट कुछ डिफरेंसेस होते हैं, बहुत थोड़े थोड़े डिफरेंसेस होते हैं, वो हम आगे देखते चलेंगे। बाकी जिन लोगों ने पॉलिटी पढ़ा है मेरे से तो उन लोगों को सब चीज़ पता होंगी बैच में। मैं ये नहीं बता रहा हूँ इसके लिए आपको बैच लेना ही पड़ेगा, यहाँ पे हम चीज़ें देखेंगे लेकिन धीरे धीरे सारी चीज़ें होंगी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। और इसमें हम क्या पढ़ सकते हैं, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट एक तरह का फाइनेंशियल बिल है, ठीक है, फाइनेंशियल या फिर हम बोल सकते हैं एक तरह का मनी बिल है, which is in return, which is in turn a kind of financial bill. ये एक तरह का हमारा धन विधेयक है, is a kind of money bill which in turn is a kind of financial bill.
और ये किस आर्टिकल में आता है? फाइनेंशियल बिल नहीं, फाइनेंशियल बिल तो आर्टिकल 117 में आता है, बट मनी बिल की मैं बात कर रहा हूँ, मनी बिल कौन से आर्टिकल में आता है? 110 में आता है, अनुच्छेद एक सौ दस में आता है, ठीक है। और ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अभी मैं मनी बिल में घुस नहीं रहा हूँ because वो फिर एक अपने आप में एक अलग सेगमेंट खुल जाएगा। तो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में आपको ये ध्यान रखना है कि इसमें यहाँ पे चलो मैं लिख देता हूँ, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में मैंने आपको अभी बताया रेसीट्स होते हैं, यानी कि इनकम कहाँ कहाँ से पैसा आ रहा है, एंड एक्सपेंडिचर होता है, यानी कि खर्चा कहाँ कहाँ से पैसा जा रहा है। तो इसमें जो एक्सपेंडिचर होता है, इसमें जो खर्चा होता है उसको हम दो कैटेगरी में कैटेगराइज कर सकते हैं। एक तो चार्ज्ड एक्सपेंडिचर, चार्ज्ड, और दूसरे को बोलते हैं मेड फ्रॉम। अब जैसे हम बोलते हैं इस, जैसे इसमें अभी मैं आपको क्लियरली समझाता हूँ कि एक्सपेंडिचर, चार्ज और मेड फ्रॉम में अंतर क्या होता है, because ये समझना इंपॉर्टेंट है। इसमें सीजीएल 2023 में क्वेश्चन पूछ लिया था। चार्ज एक्सपेंडिचर होता है कि इसमें से सिर्फ सैलरी निकलती है लोगों की, किसकी? लोगों की मतलब हम लोग की नहीं, जैसे कि जो गवर्नमेंट जॉब में मेनली जैसे प्रेसिडेंट हो गया, जजेस हो गए, कैग हो गया, इन लोगों की सैलरी निकलती है यहाँ से। दो तरह के खर्चे होते हैं सरकार के, या तो सैलरी वाले खर्चे या फिर पेंशन वाले खर्चे, ये सब जो सैलरी हम बोल सकते हैं, सैलरी पेंशन, या फिर इसके अलावा, ठीक है, या फिर इसके अलावा बोलते हैं ना दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं कि वो जो चाय पीते हैं और दूसरे जो चाय नहीं पीते हैं, वैसे ही दो तरह के एक्सपेंडिचर होते हैं, तो सैलरी वाले या फिर उसके अलावा। तो जो सैलरी वाला एक्सपेंडिचर होता है उसको चार्ज, चार्ज एक्सपेंडिचर बोलते हैं, और ये नॉन वोटेबल है, इसमें वोटिंग नहीं होती है। और जो च-, ये आपका एक्सपेंडिचर मेड फ्रॉम है, इसमें वोटिंग होती है। किसी मिनिस्ट्री को बोलना है, वो जैसे कि चाहिए कि मुझे 100 करोड़ रुपए चाहिए, फिर किसी ने बोला मुझे 50 करोड़ रुपए चाहिए, तो क्या है वो आपने डिमांड रखी है, किसने डिमांड रखी है, एक तरह से मिनिस्ट्री ने रखी है, फिर उस पर होती है वोटिंग। लेकिन ये जो वोटिंग होती है ओनली इन लोकसभा, राज्यसभा का क्या कोई रोल नहीं है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, रोल है सिर्फ डिस्कशन का रोल है। राज्यसभा सिर्फ डिस्कस कर सकता है और उसका रिकमेंडेटरी रोल है, रिकमेंड कर सकता है कि ये कर लो। पहली बात तो चार्ज वाला तो वोट हो ही नहीं सकता, ना तो लोकसभा ना राज्यसभा, और मेड फ्रॉम वोट हो सकता है ओनली इन लोकसभा, ठीक है। और जब डिमांड रखती है मिनिस्ट्री और जिस जब उसमें वोटिंग हो जाती है तो उसको बोल देते हैं ग्रांट, डिमांड फॉर ग्रांट। और अगर पैसा निकालना होता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से, भारत के संचित निधि से, तो फिर क्या होता है, एक एप्रोप्रिएशन बिल को पास करवाना होता है, तब पैसा निकाल सकती है सरकार। अभी के लिए इतना ही, फिर मैं आपको आगे जब ये पढ़ाऊंगा तो इसको रिवाइज कराऊंगा और फिर कट मोशंस के बारे में आपको बताऊंगा। अभी के लिए fifth question, in which year was the battle of Peshawar fought between the Raja Jaipal and Mahmud Ghazni. तो इस्लामिक इन्वेजन्स की थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। इस्लामिक इन्वेजन्स यानी कि जो इस्लामिक आक्रमण हुए हैं भारत में, सबसे पहला आक्रमण तो 712 एडी में हुआ था। किसने किया था ये? ये किया था जो मोहम्मद बिन कासिम। इसने क्या किया था, इस ये उमायद डायनेस्टी का एक रूलर नहीं था मोहम्मद बिन कासिम।
ये वहाँ के रूलर का एक तरह से गवर्नर जनरल था। इसको भेजा गया था किंग दाहिर को एक तरह से बोल सकते हैं हत्या करने के लिए। तो इसने जो किंग दाहिर थे, जो सिंध प्रांत में रूल कर रहे थे पेशावर के पास में, उनकी हत्या करी दाहिर की। देन जो अगला इस्लामिक इन्वेजन होता है वो थाउजेंड वन एडी में होता है, हज़ार एक एडी में। ये दूसरा इस्लामिक इन्वेडर था इंडिया में, Mahmud of Ghaznavi. Ghaznavid empire था अफगानिस्तान के पास, वहाँ से महमूद ऑफ गजनवी, इसने अटैक किया था इंडिया में। टोटल सेवनटीन टाइम्स इसके अटैक रहे इंडिया में, सत्रह बार। Only to plunder, only to plunder. जितने भी हमारे इस्लामिक जो आगे फिर आगे भी हमारे जैसे इस्लामिक इन्वेजन्स हुए तो उनका ये सिर्फ मेन मकसद प्लंडर नहीं था, इसका यहाँ पे टिकना नहीं था कि हम यहाँ पे रूल करेंगे, सिर्फ लूटना था, ठीक है। और इसने पहला इन्वेजन इस टाइम पे किया था जहाँ पे इसने राजा जयपाल की हत्या करी थी, जो सिंध के एक राजा थे। इनकी हत्या करने के बाद इसने इसका एक बहुत ही फेमस अटैक है, आप में से काफ़ी लोगों ने सुना होगा, एंड that is Somnath का जिसने लूटा था, ठीक है। सोमनाथ टेम्पर टेम्पल में जो इसने प्लंडरिंग करी थी, सोमनाथ टेम्पल में, ये इसने कब करी थी? 1025 एडी में, जहाँ पे इसने वहाँ पे अटैक करके वहाँ का ज्योतिर्लिंग तोड़ा तोड़ा, वहाँ का जो सोने का गेट था उसको निकाल के ले गया। लेकिन जब ये वापस जा रहा था तो इसको यहाँ पे जाट्स ने इस पर अटैक कर दिया। और जो इसका आखिरी अटैक था, ये इसका सिक्सटीन्थ अटैक था इंडिया में, सोलहवां। और इसका जो आखिरी अटैक था सेवनटीन्थ वाला, क्योंकि ये चिढ़ गया था बहुत ज़्यादा कि जाटों ने इसको लूट लिया, ये सोमनाथ को लूट लूट के और इसने इसको जाटों ने लूट लिया। तो सेवनटीन्थ जो इसका अटैक था थाउजेंड ट्वेंटी सिक्स एडी में, सिर्फ जाटों को इनको मारने के लिए आया था, ये सेवनटीन्थ अटैक था ये, ठीक है। And talking about the third जो हमारा इस्लामिक इंपॉर्टेंट इस्लामिक इन्वेजन हुआ था वो मोहम्मद गौरी का था, ठीक है। मोहम्मद गौरी का इन्वेजन हुआ था। मोहम्मद गौरी ने कब इन्वेजन किया था? इसका सबसे पहला जो अटैक हुआ था वो 1175 एडी में किया था, इसने मुल्तान में किया था। और बाकी के तो हम डिस्कस कर ही चुके हैं, जैसे कि 1191 का फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन, ठीक है, जो फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन जो कि पानीपत और दिल्ली के बीच में पड़ता है। 1192 एडी में देन इसने सेकेंड बैटल ऑफ तराइन खेला। दोनों किसके अगेंस्ट हम लोग देख चुके हैं, पृथ्वीराज द थर्ड, जिनको हम पृथ्वीराज चौहान के नाम से भी जानते हैं। पहला बैटल ये हार गया मोहम्मद गौरी और दूसरे बैटल में इसकी हुई जीत। देन 1194 एडी में इसको जिसने बुलाया था राजा जयचंद ने, उसको उन, हराया बैटल ऑफ चंदावर में, ठीक है। बैटल ऑफ चंदावर में किसको हराया? राजा जयचंद को हराया, ठीक है, राजा जयचंद को हराया उसने वहाँ पे, ठीक है। और पृथ्वीराज रासो भी चलो डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। पृथ्वीराज रासो ये किसने लिखी थी? पृथ्वीराज रासो ये लिखी थी चंद बरदाई ने, ठीक है, चंद्र बरदाई ने लिखा था पृथ्वीराज रासो। ऑलराइट, अगला क्वेश्चन है हमारा six number, structural geology deals with, संरचनात्मक भूविज्ञान संबंधित है किससे?
तो देखिए दो चीज़ें होती हैं, एक जियोलॉजी होती है, एक ज्योग्राफी होती है। ज्योग्राफी होती है बाहर का, जियोलॉजी होता है अंदर का। अंदर का मतलब जैसे कि आप इतना तो सभी लोगों को पता होगा कि हम अर्थ के बाहर रहते हैं, अर्थ की सरफेस पर रहते हैं। अंदर तो भाई आज तक हम लोग मुश्किल से आई थिंक बहुत नौ दस, आई थिंक इससे नौ दस किलोमीटर से ज़्यादा डीप जा नहीं पाए आज तक, ठीक है। और अर्थ की हमारी रेडियस है, यानी कि अगर सेंटर तक हमें जाना है तो रफली सिक्स थ्री सेवन एट किलोमीटर्स हमें चलना पड़ेगा, यानी कि पॉइंट वन परसेंट भी आप अभी समझ सकते हो कि नहीं गए हम, तो इतना कम अभी हमारा रीच है, ठीक है। तो अगर हम बात करें कि स्ट्रक्चरल जियोलॉजी, ये हमारे अर्थ के इनसाइड से डील करता है और मेनली रॉक से, ठीक है। अब रॉक का क्या, the form, classification mechanism and causes of rock structure and उनका एवोल्यूशन, ना कि एज ऑफ रॉक से। एज ऑफ रॉक्स अगर हमें निकालना होता है तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं कार्बन डेटिंग का इस्तेमाल करते हैं, या फिर हम यूरेनियम डेटिंग का भी यूज़ कर लेते हैं। तो इससे हमें पता चलता है कि किसी की मतलब कि, कितना साल पुराना चीज़ है। जैसे कि जो हड़प्पन सिविलाइजेशन हम कैसे बता पाते हैं कि ये 2500 बीसी, यानी कि आज से अगर हम कैलकुलेट करें तो साढ़े चार हज़ार साल पहले, तो कैसे हम बता पाते हैं, इसी टेक्निक के थ्रू बता पाते हैं, ठीक है। रॉक्स की अगर बात करें तो हमने क्या-क्या चीज़ें अभी तक पढ़ी हैं रॉक्स की अगर हम बात करें तो रॉक की स्टडी को क्या बोलते हैं, रॉक मेनली कितने टाइप की होती है, तीन टाइप की होती है, वो कौन-कौन सी होती हैं, जल्दी से रिकॉल करिए, दो बार इससे पहले बता चुका हूँ मैं आपको, और अब ये लास्ट बार है, आप ऐसे समझ लो, ठीक है। फिर ये मैं कुछ लिखने वाला नहीं हूँ और हो सकता है और अब क्वेश्चन भी आपको बहुत जल्दी ना देखने में को मिले इसका, फिर लास्ट में फिर जब हम लोग रिवीजन करेंगे तो इसका करेंगे, ठीक है। Igneous rock, metamorphic rock and sedimentary rock, आग्नेय चट्टान, रूपांतरित चट्टान, अवसादी चट्टान, ये लावा के सॉलिडिफिकेशन से बनती हैं। ये तब बनती है जब इन इग्नियस या सेडिमेंट्री में बहुत ही हीट एंड प्रेशर लगता है, तो इनका जो फॉर्म है वो चेंज हो जाता है, बिकॉज मेटामॉर्फिक का मतलब होता है मेटामॉर्फोसिस से ये वर्ड आया है, जिसका मतलब चेंज इन फॉर्म होता है। सेडिमेंट्री रॉक तब बनती है जब इग्नियस या मेटामॉर्फिक में इरोजनल एजेंट्स काम करते हैं, उसके सेडिमेंट्स का डिपोजिशन होता है, डिपोजिशन का देन कॉम्पैक्शन या फिर लिथिफैक्शन होता है, देन बनती है सेडिमेंट्री रॉक। और लीनिएशन, फोलिएशन एंड बैंडिंग जो टर्म एसोसिएटेड हैं वो मेटामॉर्फिक रॉक से ही एसोसिएटेड हैं। इग्नियस रॉक की अगर बात करें तो एग्जाम्पल्स हैं गबरू, ग्रेनाइट, बसाल्ट, प्यूमाइस। मेटामॉर्फिक की बात करें मार्बल, क्वार्ट्जाइट, चेस्ट, ये इसके एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। मार्बल, क्वार्ट्जाइट, चेस्ट। सेडिमेंट्री, एक तो स्टोन अगर आखिरी में आ जाए, लाइमस्टोन, ठीक है, सैंड स्टोन, शेल, कोल, ये सब ये लेयर्स के फॉर्म में एग्जिस्ट करती है। इसमें हमें फॉसिल्स यानी जीवाश्म देखने को मिलते हैं। What is the study of fossils known, ये आप कमेंट में बताएंगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। In which of the following years was the air transport in India launched? Bharat में हवाई परिवहन निम्नलिखित में से किस वर्ष शुरू किया गया था? 1948, 32, 54 या फिर 1911?
तो सबसे पहले इंडिया में एयर ट्रांसपोर्ट शुरू हुआ था 1911 में, जब पहली फ्लाइट इलाहाबाद से नैनी तक चली थी। आई थिंक रफली 9.8 किलोमीटर की डिस्टेंस ट्रैवल किया था इसने, ठीक है। 1932 में क्या इंपॉर्टेंट हुआ था? 1932 में पूना पैक्ट साइन हुआ था, मैकडोनल्ड अवार्ड अनाउंस हुआ था। Second, third round table conference इस साल के अंत में शुरू हुई थी। एंड प्रभा आत्रे का जन्म इसी साल हुआ था। अब प्रभा आत्रे कौन है? She belongs to Kairana gharana और इनकी अभी डेथ हुई है 91 ईयर्स की एज में। तो ये 100% आने वाले एग्जाम्स में पूछा जाएगा, ध्यान रखना। इनको पद्म विभूषण मिला था किस ईयर में? 2022 में पद्म विभूषण मिला था। पद्म भूषण इनको मिला था 2002 में। पद्मश्री इनको मिला था 1990 में। ये करंट का न्यूज़ है, प्रभा आत्रे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। And she belongs to Kairana gharana. वैसे तो जब हम लोग करंट अफेयर्स करेंगे जनवरी के तो वहाँ पे इस चीज़ को देखेंगे। बाकी जो लोग रील्स में रेगुलर होंगे, वैसे मैं प्लान कर रहा हूँ अभी कि कुछ यूट्यूब में यहाँ पे या फिर अलग से आप थोड़ा सा रिकमेंडेशन दीजिएगा कि यहीं पे अपलोड करना स्टार्ट करें या फिर अलग से चैनल बना लें करंट अफेयर्स का, वहीं पे जो रील्स आती हैं, मतलब वो इस तरह से कोई मेन चैनल और वहाँ पे कुछ अलग बहुत इस तरह से भयंकर नहीं होने वाला है। मेन ये है कि भाई जो लोग इंस्टाग्राम पे कनेक्टेड नहीं हैं उनको डेली की रील्स वहाँ पे मिलती रहें करंट अफेयर्स की, और दो मिनट के अंदर अपना पूरा करंट अफेयर दिन का कर लें। और फिर मंथ एंड में तो करेंगे, क्योंकि it is not worth it कि आप रोज डेली आधा घंटा अपने करंट अफेयर्स को दें, ठीक है। बस मैक्सिमम पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं देना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग डेली करंट अफेयर्स को, ठीक है। और वो मेरा काम है कि पाँच मिनट के अंदर, यहाँ तक कि दो मिनट के अंदर आपका पूरा करंट अफेयर हो जाएगा दिन का। Question number eight, which of the following Vedas is found in two recensions, black and white, and is full of rituals to be performed publicly और इंडिविजुअली? वेदास की अगर हम बात करें तो हमने क्या पढ़ा है कि ये टोटल हमारे चार वेद होते हैं। चार वेद में ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद होते हैं। ऋग्वेद हमारा सबसे पुराना यानी ओल्डेस्ट वेद है और सबसे पहले भी बना था। ये इसमें टोटल दस मंडल हैं। दस में में से जो तीसरा मंडल है उसमें गायत्री मंत्र दिया हुआ है, जिसको कि जिसको कि विश्वामित्र ने लिखा था, जिसकी जो कि गॉडेस सावित्री पे बेस्ड है। फिर अगर हम बात करें नाइन्थ वाले में भगवान सोम के बारे में दिए हुए हैं। सोम एक तरह का एनर्जी ड्रिंक होता है। टेंथ की अगर हम बात करें तो इसमें पुरुष उत्सुकता के बारे में दिया हुआ है कि किस तरह से जो ब्रह्मा है उनके मुख से ब्राह्मण निकले हैं, ठीक है, और जो हथेलियाँ हैं, हथेलियाँ या फिर बोल सकते हैं कि जो बाजुएं हैं उनसे क्षत्रिय निकले हैं, थाई जांग से वैश्य निकले और फीट से शूद्र निकले, इस तरह से है, ठीक। और इसमें टोटल दस मंडल हैं। फिर हमने पढ़ा था सामवेद जो कि म्यूज़िक से एसोसिएटेड है, यानी कि संगीत से रिलेटेड है, ये संगीत का सबसे पुराना एक तरह से टेक्स्ट है। यजुर्वेद की अगर बात करें तो इसमें कलेक्शन ऑफ प्रेयर्स दी हुई है, ठीक है, जिनको परफॉर्म करना होता है यज्ञ के टाइम पे, कलेक्शन ऑफ प्रेयर्स। एंड यही आपका दो पार्ट में डिवाइडेड है, शुक्ल यजुर्वेद जिसको कि वाइट एक तरह से बोलते हैं, शुक्ल यजुर्वेद, और ब्लैक का मतलब कृष्ण यजुर्वेद है, फिर कृष्ण यजुर्वेद का मतलब ब्लैक, ठीक है, कृष्ण यजुर्वेद एंड शुक्ल यजुर्वेद।
एंड अथर्ववेद में दिया हुआ है मैजिकल स्पेल्स एंड चार्म्स, यानी कि टोना टोटका एक तरह से बोल सकते हैं, या फिर नॉट वेरी स्पेसिफिकली टोना टोटका, बट हाँ ये है कि भाई जो डे टू डे हमारी चीज़ें प्रॉब्लम्स होती हैं लाइफ की, उनको सुलझाने के लिए अथर्ववेद। क्लियर है इतनी चीज़ क्लियर। और, और यहाँ पे हाँ, जैसे कि अथर्ववेद में हमने ये पता होना चाहिए कि दो उपनिषद हैं इंपॉर्टेंट। अब उपनिषद क्या होते हैं, तो हर वेद के आखिरी का जो सबसे लास्ट चैप्टर है वो आप ऐसे समझ लो वो उपनिषद है। पहले वो ब्राह्मण हुआ करता था, हर वेद का आखिरी जो चैप्टर होता था उसको ब्राह्मण बोलते थे। फिर बाद में 400 बीसी के अराउंड उपनिषद को ऐड कर दिया गया, जिस जिन्होंने ये बोला कि अगर साल्वेशन लेना है तो भक्ति का मार्ग हम फॉलो कर सकते हैं, जिसको कि प्रपाउंड किया मीराबाई, तुलसीदास, सूरदास, इन जैसे लोगों ने। अथर्ववेद की अगर बात करें तो दो उपनिषद इसमें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, महा उपनिषद और मंडुका उपनिषद। महा उपनिषद में क्या दिया हुआ है, सॉरी मंडुका नहीं मुंडका, ठीक है, मुंडका उपनिषद। तो महा उपनिषद में अगर बात करें तो इसमें जो जी ट्वेंटी की थीम थी वसुधैव कुटुंबकम, ये दिया हुआ है वसुधैव कुटुंबकम, और इसमें दिया हुआ है सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते। सबसे बड़ा उपनिषद है आपका बृहदरण्यका उपनिषद, बृहदरण्यका उपनिषद। आपको ये बताना है कि किस वेद का हिस्सा है बृहदरण्यका उपनिषद। और एक चीज़ ध्यान रखना कि अरण्यका का मतलब क्या होता है, अरण्यका, अरण्यका का मतलब होता है जो कि वेदों में ही मेंशन है, हर वेद में लिखा हुआ है, वो चीज़ें जो जंगल में परफॉर्म करनी है, जो लोग हर्मिट्स हैं, जो जंगल में रहते हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, जो उनको परफॉर्म करनी है जंगल में, जो कि normal day to day society में परफॉर्म नहीं की जाती हैं एक्टिविटीज़, तो उनको अरण्यका बोला जाता है, जो कि वेदों का ही हिस्सा है। अरण्यका ध्यान रखना, बस फॉरेस्ट इसमें याद रखना तुम, ठीक है, फॉरेस्ट। आगे बढ़ते हैं, question number ninth, I knew why the caged bird sings is an autobiography of. मुझे पता है कि पिंजड़े में बंद पक्षी क्यों गाता है, <laughs> क्यों गाता है, कि इसकी इसकी आत्मकथा ये है माया एंजेलो की, जो कि एक अमेरिकन एक्टिविस्ट थी, ठीक है, 2014 में आई थिंक इनकी डेथ हो गई थी। बात अगर करें मिशेल ओबामा की, एक है जो कि पूछी जाती है, दैट इज बिकमिंग, ये पूछी भी गई है रिसेंट अभी एग्जाम्स में। ऐसे इनके जो हस्बैंड हैं दैट इज बराक ओबामा, ठीक है, बराक ओबामा। अब इनकी जॉब तो चली गई है, क्यों? क्योंकि दो बार प्रेसिडेंट हो चुके हैं यूएसए में। हमारे यहाँ पे क्या है कि एनी नंबर ऑफ टाइम कोई प्रेसिडेंट बन सकता है, बट यूएसए में मैक्सिमम दो, दो बार। तो इंडिया पे कमेंट करते रहते हैं ये बढ़ रहा है इंडिया में वो ये, ठीक है, क्योंकि पता है कि प्रेसिडेंट तो बनना नहीं है। बराक ओबामा की अगर बात करें तो इनकी है दो, ध्यान रखना, अ प्रॉमिस लैंड, दोनों इनकी ऑटोबायोग्राफी है, प्रॉमिस्ड लैंड, और आई होप सभी लोग जानते होंगे ऑटोबायोग्राफी होती क्या है, जो खुद के द्वारा लिखी जाती है अपनी जीवन की कथा, दैट इज़ ऑटोबायोग्राफी। जैसे कि गांधी जी का जरा बताइए कौन सी ऑटोबायोग्राफी है, अ प्रॉमिस लैंड और dreams from my father, dreams from my father, ये किताबों का नाम आपको ध्यान रखना है। फिर चलिए मैं आपसे पूछता हूँ ये किसकी है, freedom in exile, Freedom in exile and long walk to freedom, long walk to freedom ये किसकी है? तो अगर हम बात करें फ्रीडम इन एग्जाइल तो ये है जो हमारे करंट में फोर्टीन्थ दलाई लामा है उनकी है ये, ठीक है, करंट में जो फोर्टीन दलाई लामा की है। And long walk to freedom की अगर बात करें तो ये है नेल्सन मंडेला की, नेल्सन मंडेला। एंड गांधी जी के क्या है? माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ, सत्य के साथ मेरे प्रयोग। Which of the following articles provides for equal justice and free legal aid to the poor? कौन सा अनुच्छेद है यह? तो ये एक तरह का डीपीएसपी राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत है जो कि पार्ट नंबर भाग चार संविधान में दिया हुआ है। आर्टिकल नंबर अनुच्छेद नंबर 36 से लेके इक्यावन तक की इसमें बात करता है। इसको हमने लिया है आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से, आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से ये इंस्पायर्ड है डीपीएसपी। और ये नॉन जस्टिसिएबल है, यानी वाद योग्य नहीं है, इनके विरुद्ध आपको न्याय नहीं मिल सकता है। टॉकिंग अबाउट द आर्टिकल, तो ये है आपका article 43B, 48A, article number 39A, option number third इसका सही आंसर होगा। 43A की अगर बात करें तो ये बात करता है participation of workers in the management of industries. किसकी बात करता है? Participation of workers in the management of industries, यानी कि इसको हिंदी में बोल, बोल सकते हैं उद्योगों के प्रबंध में श्रमिकों की भागीदारी। 43B बात करता है फॉर्मेशन ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी, सहकारी समितियों को बनाने की बात करता है। 48A बात करता है एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, एनवायरनमेंट को, चाहे ये 48A ये आपकी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से ऐड हुआ था। कोऑपरेटिव सोसाइटी यानी 43B वाला, जहां पे भी आपको कोऑपरेटिव सोसाइटी दिख जाए आपको सीधे नाइन्टी सेवेंथ अमेंडमेंट मारना है, या फिर जहां पे भी नाइन्टी सेवेंथ अमेंडमेंट दिख जाए कोऑपरेटिव सोसाइटी सीधे उसका आंसर होगा। कोऑपरेटिव सोसाइटी की अगर बात करें तो ये कौन से, और इसने नाइन्टी सेवेंथ अमेंडमेंट से पता है इसने क्या क्या हुआ था, मैं आपको बताता हूँ। आर्टिकल नंबर 19 सब क्लॉज 1 और सब क्लॉज सी में क्या दिया हुआ है, राइट टू फॉर्म एसोसिएशन। उसमें इसने राइट टू फॉर्म एसोसिएशन और कोऑपरेटिव सोसाइटी जोड़ा। इसने संविधान में पार्ट नंबर नाइन बी भाग नंबर नौ बी जोड़ा ख, इसका मतलब क्या होता है, इसमें भी कोऑपरेटिव सोसाइटी के बारे में दिया हुआ है। एंड 43A जो यहाँ पे लिखा हुआ है participation of workers in the management of industry, इसको फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से ऐड किया गया है। 48A को भी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से ही बयालीसवें नंबर संविधान संशोधन जिसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोलते हैं उससे ऐड किया गया है। अच्छा, मुझे कमेंट में आप ये में से ये चीज़ लिख के बताओ आप लोग कि आप में से कितने लोगों को जो जो डीपीएसपी वाली जो स्टोरी मैं आपको पढ़ा के वो मैं जो याद करवाता हूँ वो नहीं पता है। अगर नहीं होगी तो फिर मैं वो पूरा बता दूँगा क्योंकि उसमें टाइम लगेगा। मैं आपको पहले ही बोल चुका हूँ, इसीलिए मैंने पहले बोला था कि जो इसी वजह से मैं बैच की जो क्लासेज है यहाँ पे फ्री में लाइव स्ट्रीम करता हूँ, ताकि सो that आपको कोई टॉपिक है पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं। तो वहाँ पे मैंने फिर से वो बताया था जब अभी बैच की अभी क्लास हुई थी रिसेंटली, तो कितने लोगों को नहीं पता है वो स्टोरी, तो नहीं होगा तो मैं अलग से वो बता दूंगा क्योंकि इंपॉर्टेंट, क्योंकि इन साइलोज बताने से अच्छा है ना कि मैं स्टोरी बता दूँ, क्योंकि मुझे बताता हूँ तो मेरे को ख़राब लगता है कि आपको रटना पड़ेगा इस चीज़ को, ठीक है, सीधे रटना पड़ेगा, जबकि इसको आसानी से समझ के याद किया जा सकता है आसानी से, ठीक है। तो आप बता देना कमेंट में कितने लोगों को नहीं पता है ये, ठीक है।
और कितने लोगों को पता है। Which of the following satyagraha was started by doctor Bhimrao Ambedkar in 1927? निम्नलिखित में से कौन सा सत्याग्रह 1927 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा शुरू किया गया था? देखिए, धारसाना सत्याग्रह की बात करें तो 1930 में ये एक्चुअली में पार्ट था सॉल्ट सत्याग्रह जो गांधी जी ने चलाया था, सॉल्ट सत्याग्रह, जिसके तहत उन्होंने सॉल्ट लॉ को वायलेट किया था। जो salt tax, oppressive salt tax था, उसके खिलाफ ये सत्याग्रह था, जिसको सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, सविनय अवज्ञा आंदोलन बोला गया। इसमें गांधी जी ने साबरमती से लेकर दांडी तक का मार्च स्टार्ट किया था, साबरमती टू दांडी। 12 मार्च 1930 को ये एक तरह से स्टार्ट होता है, 12 मार्च 1930 को, और चलता कब तक है? चलता है 6 अप्रैल 1930 तक। अब अगर हम बात करें इसकी सॉल्ट सत्याग्रह की, तो जब ये परफॉर्म किया, जब डांडी पहुंचे गांधी जी, तो उन्होंने सॉल्ट लॉ को वायलेट किया, और कितने साथ कितने लोगों के साथ ये मार्च किया? 78 लोगों के साथ इन्होंने ये मार्च निकाला था। फिर उन्होंने बोला कि मैं धारसाना में रेड करूंगा। धारसाना डांडी के पास ही पड़ता है, लेकिन तब तक इनको कर लिया गया अरेस्ट। और यहाँ पे एक तरह से रेड करी किसने? सरोजनी नायडू ने। सरोजनी नायडू की अगर हम बात करें तो she was the first Indian women president of Congress, she was the first governor of any Indian state. UP की ये पहली गवर्नर बनी थी, महिला गवर्नर। इसका आंसर होगा महद सत्याग्रह, ऑप्शन नंबर डी। महद एक जगह है महाराष्ट्र रायगढ़ में, रायगढ़ में, और वहाँ पे एक, एक तरह से बोल सकते हैं कि लेक है जहाँ पे जो लोअर क्लास के लोग थे वहाँ को पानी नहीं पीने दिया जाता था। ऐसा माना जाता था कि वो लोग छुएंगे तो वो पानी एक तरह से इम्प्योर हो जाएगा, तो इसलिए वो, वो सत्याग्रह लीड किया था अंबेडकर जी ने, कुछ लोगों के साथ इकट्ठा किया और उसको वहाँ पे, और उनको काफ़ी मतलब वो भी झेलना पड़ा था, बहुत लोगों ने कटाक्ष भी किया, सारी चीज़ें, लेकिन वो अंबेडकर जी का एक बहुत बड़ा अचीवमेंट माना जाता है। ठीक है, रायगढ़ की अगर बात करें तो रायगढ़ जो किला है, रायगढ़ जो फोर्ट है, ये कहाँ पे? महाराष्ट्र में पड़ता है। और यहीं पे ही 1674 में शिवाजी, सॉरी शिवाजी, छत्रपति शिवाजी जो महाराज थे, औरंगजेब के चंगुल से छूटने के बाद यहाँ पे उनका कोरोनेशन हुआ था। एक तरह से उन्होंने खुद को छत्रपति का टाइटल दिया था और वो किंग बने थे किसके? मराठा किंगडम के, इसी पर्टिकुलर फोर्ट में, रायगढ़ फोर्ट में। Home Rule League of Annie Besant was centred at which of the following places in India? Annie Besant की होम रूल लीग भारत में निम्नलिखित में से किस स्थान पर केंद्रित थी? तो होम रूल लीग की अगर बात करें तो 1916 में स्टार्ट होती है, दो स्टार्ट होती हैं, एक बाई बाल गंगाधर तिलक जी एंड दूसरी एनी बेसेंट। ये इंस्पायर्ड था आयरलैंड से, और आयरलैंड से ही थी एनी बेसेंट। आयरलैंड में भी ऐसे होम रूल लीग सेटअप हुआ करती थी, वहाँ पे भी ब्रिटिशर्स का रूल था। तो एनी बेसेंट की अगर बात करें तो पहली बात तो ये ध्यान रखना, इनके दो न्यूज़पेपर्स हैं, न्यू इंडिया और Commonweal, and she is the first women president of Congress. First Indian women president कौन थी? सरोजिनी नायडू 1925 का सेशन था कानपुर में, और एनी बेसेंट 1917 का सेशन हुआ था कैलकाटा में, उसमें इन्होंने चेयरमैनशिप करी थी और पहली महिला अध्यक्ष बनी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की। तिलक जी की अगर बात करें तो इनका जो हेडक्वार्टर था इसका होम रूल लीग का पूना में था, और इनका जो हेडक्वार्टर था वो मद्रास में था, ऑप्शन नंबर फोर्थ। तिलक जी को हम किस नाम से जानते हैं? लोकमान्य के नाम से। फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट बोला था, भारतीय शांति के जनक किसने? वैलेंटाइन चिरोल ने। मराठा और केसरी इनके न्यूज़पेपर्स है, Maratha in English and Kesari in Marathi language, ठीक। और तिलक स्वराज फंड बनाया गया था इनकी डेथ के बाद नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के समय में, ठीक है। और गणपति फेस्टिवल्स को भी, ठीक है, शिवाजी और जो गणपति फेस्टिवल्स हैं उनको भी एक स्टार्ट करने का जो क्रेडिट जाता है महाराष्ट्र में वो इन्हीं को जाता है, तिलक जी को। एटीन नाइन्टीज़ के टाइम पे उन्होंने वो स्टार्ट करी थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। What is the height of the troposphere near the poles and the equator respectively? कर चुके हैं क्वेश्चन क्वेश्चन को, ठीक है, कि भाई ये हम लोग हमने देखा था, ये अर्थ है, अर्थ सरफेस है, इसके ऊपर जो पहली लेयर है उसको हम ट्रोपोस्फियर बोलते हैं, ठीक है, इसके ऊपर जो है उसको स्ट्रेटोस्फियर बोलते हैं, इसके ऊपर जो है उसको मेजोस्फियर बोलते हैं, देन आ जाती आ जाती है आपकी थर्मोस्फियर। तो ट्रोपोस्फियर में हमने क्या पढ़ा था? ट्रोपोस्फियर में पढ़ा था कि पोल्स में ये अर्थ है, ठीक है, ये अर्थ मान लेते हैं, ठीक है, तो ये पोल्स में आठ किलोमीटर है और यहाँ पे अट्ठारह किलोमीटर है, यानी कि एवरेज हम कंसिडर क्या करते हैं, एवरेज कंसिडर करते हैं। एवरेज अगर हम थिकनेस या फिर हाइट कंसिडर करें तो 13 किलोमीटर कंसिडर की जाती है ट्रोपोस्फियर की क्षोभ मंडल की। ट्रोपोस्फियर की अगर बात करें तो जितने भी ज्योग्राफिकल फिनोमिना होते हैं, जितने भी मौसमी घटनाएं होती हैं वो ट्रोपोस्फियर में ही होती हैं। एंड ट्रोपोस्फियर में अगर हम बात करें तो यहाँ पे ऊपर जाने में टेम्परेचर घटते हैं, that is called as lapse rate. Lapse rate कितना है? 165 मीटर में एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर कम हो जाता है ट्रोपोस्फियर में। देन आप स्ट्रेटोस्फियर में एंटर करते हो, स्ट्रेटोस्फियर में 35 किलोमीटर के समथिंग जब आप यहाँ पे आओगे तो यहाँ पे आपको ओजोन लेयर देखने को मिलेगी। ओजोन डे 16 सितंबर, ओजोन की थिकनेस डॉब्सन यूनिट, और इसमें ऊपर जाने में टेम्परेचर बढ़ता है, जेट जो प्लेन्स होते हैं वो यहीं पड़ते हैं। ये टोटल 50 किलोमीटर्स तक जाता है। देन आता है मेजोस्फियर, इसमें ऊपर जाने में टेम्परेचर घटता है and it is the coldest layer. यहाँ पे क्योंकि मैं इसको दो बार करवा चुका हूँ इसलिए इतना जल्दी जल्दी मैं करवा रहा हूँ, ठीक है। तो मेजोस्फियर की अगर बात करें तो यहाँ पे जो मेटियोराइट्स होते हैं, जो उल्का पिंड होते हैं, वो आके ख़त्म हो जाते हैं। एंड देन आती है थर्मोस्फीयर। थर्मोस्फीयर में यहाँ पे क्योंकि आयंस देखने को मिलते हैं इसलिए इसको आयन मंडल या फिर आयनोस्फीयर के नाम से जानते हैं। और ये रेडियो वेव्स जो यहाँ से भेजी जाती हैं अर्थ से, उनको रिफ्लेक्ट करने का काम करता है थर्मोस्फीयर या फिर आयनोस्फीयर। ये मेजोस्फीयर अस्सी किलोमीटर तक जाता है और उसके ऊपर जितना है वो थर्मोस्फीयर है, रफली एट हंड्रेड किलोमीटर तक। एंड देन उसके ऊपर बाह्य मंडल यानी एग्जोस्फीयर आ जाता है, जिससे हमें कोई लेना देना नहीं है, ठीक। तो यहाँ पे ये सही आंसर होने वाला है और होप सब आपका रिवाइज हो गया होगा इसके रिगार्डिंग, ठीक है। और बाकी इसके आगे जब कोई क्वेश्चन होगा तो हम नहीं करेंगे अब इतना, मतलब मैं कोशिश ये करता हूँ कि जैसे कोई कोई टाइप ऑफ क्वेश्चन हम कर चुके हैं और उसके मल्टीपल रिवीजन हो चुके हैं तो फिर उसको ना रखा जाए, है कि नहीं। तो फोर्टीन पे आते हैं, which of the following is correct, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। डेथ रेट इंडिया कितनी है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी इंडिया कितनी है इन सालों में।
तो डेथ रेट की मतलब पर थाउजेंड लोग कितने लोगों की डेथ होती है, तो इंडिया में 7.2 लोगों की होती थी 2011 में, ये 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग है, बात सही है। बट लाइफ एक्सपेक्टेंसी 72.6 नहीं है 2012 के अकॉर्डिंग, इट इज़ रफली 67.9, ठीक है, 67.9। और आंसर यहाँ पे हो जाएगा option number fourth only one. Now talking about India में अगर मैं बात करूँ कि एवरेज एनुअल ग्रोथ रेट कितना है पॉपुलेशन का, average growth, average annual growth rate, ठीक है, average annual growth rate in population, जनसंख्या में एवरेज एनुअल ग्रोथ रेट कितना है, तो 1.64% है। और अगर कभी पूछ ले कि हाईएस्ट डेकेडल ग्रोथ रेट कब हमने नोटिस करी, यानी कि सबसे सर्वाधिक वार्षिक, नॉट वार्षिक, एनुअल वार्षिक हो जाएगा, सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर, highest decadal growth rate in India, decadal growth rate, growth rate किसकी, पॉपुलेशन की, जनसंख्या की, ये रही है 1971 से लेकर 81 का जो डेकेड था उसमें। अभी के लिए सिर्फ ये दो चीज़ें आपको याद रखनी है। एंड ये हम जो पढ़ चुके हैं कि इंडिया की जो पॉपुलेशन है it is 17.5% of total world population 2011 की जनगणना के अनुसार। अब तो ज़्यादा हो गई होगी बिकॉज हमें पता है कि हम पिछले लेक्चर में देखे थे कि सबसे टॉप में इंडिया ही आता है अभी पॉपुलेशन के टर्म्स में, और 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग तो नहीं, लेकिन हाँ वैसे 2.4% हम ऑक्यूपाई, ऑक्यूपाई करते हैं, 2.4% ऑफ टोटल वर्ल्ड्स एरिया, ये हम लोग देख चुके हैं। पूरे विश्व का जो क्षेत्रफल उसका 2.4% हम ऑक्यूपाई करके रखते हैं और पूरे विश्व की जनसंख्या का 17.5%। Fifteenth, which of the following statements is are correct regarding the Hornbill festival? Hornbill महोत्सव के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Hornbill festival is celebrated in the north eastern state of Nagaland, सही है। Festival takes place in the month of January, गलत है। क्यों? क्योंकि जनवरी में नहीं होता है, ये दिसंबर के टाइम पे होता है, फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर, 1 से लेकर 10 दिसंबर तक चलता है ये festival. The name of the festival is derived from the Indian hornbill, a bird that is essential character of the folk tales of the state. सही है, ये है आपकी हॉर्नबिल, देख रहे हैं कितनी प्यारी सी चिड़िया है, ठीक है। तो हॉर्नबिल जो है it is the state bird of, state bird of Kerala, ना कि नागालैंड, ध्यान रखना। It is it is surprising कि नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में बहुत पाई जाती है ये, और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के जितने भी ज़्यादातर रिचुअल्स होते हैं, फेस्टिवल्स होते हैं, उनमें इसको मतलब इसको, इसको प-, एक तरह से मान शो केस किया जाता है। लेकिन ये केरल की स्टेट बर्ड है। ये आई यू सी एन की जो लिस्ट है उसमें वल्नरेबल की कैटेगरी में आती है, नॉट दैट मच इंपॉर्टेंट, ये चीज़ उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस सुन लो इसको, रटना मत, ठीक है। लेकिन ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि स्टेट बर्ड केरल की है, ना कि नागालैंड की। हॉर्नबिल फेस्टिवल को हम फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स के नाम से भी जानते हैं, फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स के नाम से भी जानते हैं। नागालैंड की अगर कुछ और फेस्टिवल्स की बात करें तो जैसे सेक्रेनी, ठीक है, सेक्रेनी यहाँ का फेस्टिवल है। आओलियांग, मोआत्सु, ये यहाँ के कुछ इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? Option number fourth, both A and C. Question number sixteen, identify the chemical formula of methyl chloride from the following chemicals. निम्नलिखित रसायनों में से मिथाइल क्लोराइड का रासायनिक सूत्र पहचानना है। अब ये मिथाइल क्लोराइड, मिथाइल मिथ, ये होता क्या है, इसको पहले समझ लेते हैं। देखिए जितने भी हमारे एक तरह से हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, मैंने आपको क्या बताया था, यहाँ पर लिख लेते हैं, जितने भी हम लोग के हाइड्रोकार्बन्स होते हैं उनको हमने, मैंने आपको क्या बताया था, कितनी कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो पहले सैचुरेटेड संतृप्त और अनसैचुरेटेड असंतृप्त। जो संतृप्त हैं, सैचुरेटेड हैं, इसमें आते हैं एल्केन्स आपके, इसमें आते हैं कौन, एल्केन आते हैं, और अनसैचुरेटेड में आते हैं एल्कीन और एल्काइन, एल्कीन और एल्काइन। इसमें सिर्फ हमें सिंगल बॉन्ड ही देखने को मिलता है, सिंगल बॉन्ड। इसमें होता है डबल बॉन्ड, इसमें होता है एल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड, ठीक। फिर अगर हम बात करें तो जब हमारे इसमें होता है एक कार्बन, ठीक है, एक कार्बन होता है तो उसके लिए हम प्रीफिक्स को यूज़ करते हैं मिथ। दो कार्बन होते हैं तो उसके लिए प्रीफिक्स यूज़ होता है इथ। तीन कार्बन होते हैं तो उसके लिए प्रीफिक्स यूज़ होता है प्रोप। चार कार्बन होते हैं तो उसके लिए प्रीफिक्स यूज़ होता है ब्यूट। पांच कार्बन होते हैं उसके लिए प्रीफिक्स यूज़ होता है पेंट। देन छः कार्बन के लिए हेक्सा, हेप्टा, ऑक्टा एंड नाइन के लिए नोना, ठीक है, एंड दस के लिए डेका, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए, प्रीफिक्स यूज करते हैं। तो जब मैं मिथ, ये मिथ आ रहा है दैट मीन्स कि एक ही कार्बन होगा, हटा दो। अब क्लोराइड लगा हुआ है, इसमें तो क्लोरीन लगा ही नहीं हुआ है, इसमें भी नहीं लगा हुआ है, खत्म हो गया। अब एल्केन की अगर बात करें तो एल्केन का जनरल फॉर्मूला जो मैंने नहीं बताया था, मैंने बोला था आगे हम लोग पढ़ेंगे, तो ये पढ़ देख लीजिए, C N H two N plus two होता है। इसका एल्कीन का जो होता है C N H two N होता है, और एल्काइन की अगर बात करें C N H two N minus two होता है। कैसे समझिए, अब जैसे कि मैंने आपसे बोला कि ये है, ठीक है, मान लो कि मैंने बोला कि ब्यूटेन, या फिर चलो मैंने ये लिख दिया सी टू एच टू लिखा हुआ ना, सी टू एच टू, ये क्या है, सी एन एच एन है ना, सी एन एच एन है। अब C N H two N plus two का मतलब क्या हुआ, एन की जगह वन रख दो, एन की जगह वन तो सी वन, वो वन लिखते नहीं है, और टू वन ये two plus two four C H four, ये होता है मेथेन। मेथ मतलब एक कार्बन है, एन मतलब ये एल्केन है, ठीक। जैसे अगर मैं कुछ जैसे सी टू एच सिक्स लिखा हुआ है, सी टू एच सिक्स, ये क्या है सी टू एच सिक्स, ये C N H three N, ये होता ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करता ये तो, सी टू एच सिक्स नाम का कुछ एग्जिस्ट ही नहीं करता है, समझ रहे हैं आप। सी ये क्या हो गया, C N H three N, ये तो एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। तो अगर वो C N H two N plus two वाला निकला तो एल्केन होगा, C N H two N निकला तो एल्काइन होगा, and C N H two N minus two निकला तो एल्काइन होगा वो चीज़, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम बात करूँ जैसे कि एक ये मिथाइल क्लोराइड हो गया C H three C L, ये जो होते हैं ना क्लोरीन या ओ एच लिखा होगा कहीं, सी डबल ओ एच कहीं ओ, ये इनको बोलते हैं फंक्शनल ग्रुप। वो हम जब कोई और क्वेश्चन आएगा तो वहाँ देखेंगे। बस यहाँ पे एक चीज़ कि अगर इसमें हम इसको ये बना दें, इसमें यानी कि अभी एक क्लोरीन लगा है, तीन क्लोरीन लगा दें, ठीक है, और आ, मतलब तीन हाइड्रोजन को रिप्लेस करके हमने क्या किया, यहाँ से यहाँ पे हमने दो हाइड्रोजन रिप्लेस किए हैं, ठीक है, दो हाइड्रो, एक हाइड्रोजन लगा हुआ, इसको बोलते हैं क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म को हम किस फॉर्म में यूज़ करते हैं जरा बताइए कमेंट में आप। Question number seventeen, Dhupgarh peak is the highest point of which of the following states of India. Dhupgarh चोटी भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य का उच्चतम बिंदु है? छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तर प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश। तो अगर हम धूपगढ़ की बात करें तो इस सतपुरा जो हमारी रेंज है, ठीक है, पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि यहाँ पे सतपुरा है कहीं पे, ये सतपुरा रेंज है और ये विंध्या रेंज है, सतपुरा एंड विंध्या। इसी के बीच में क्या फ्लो होती है? नर्मदा। इसके नीचे फ्लो होती है तापी, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ उन चीज़ों को, ये विंध्या है, ये सतपुरा है, और ये जो जा रही है नर्मदा रिवर है, और ये है आपकी ताप्ती रिवर, ठीक है, ताप्ती। तो सतपुरा की हाईएस्ट पीक है, सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है, और ये मध्य प्रदेश में पड़ती है, option number fourth, Dhupgarh peak. Dhupgarh peak की अगर हाइट की बात करें, पूछेगा तो आपसे नहीं, ठीक है, वैसे अगर पूछ ले थर्टीन फाइव फिफ्टी मीटर है, लेकिन पूछेगा नहीं आपसे, बहुत रेयर है। बट ये ध्यान रखना, इसके बगल में हमें मिलता है अमरकंटक का पठार, अमरकंटक प्लेट्यू मिलता है, अमरकंटक। इसके बारे में अभी मैं आपको नहीं पढ़ाऊंगा, बस अगर आप अभी के लिए याद रखना चाहते हैं तो ये ध्यान रखना कि इससे नर्मदा और सोन दो नदियाँ निकलती हैं, नर्मदा एंड सोन इससे निकलती हैं, इसी के बगल में। हम कुछ और हाईएस्ट पीक की बात कर लेते हैं, जैसे कि विंध्या भी देखा ना, सतपुरा के नीचे विंध्या है, विंध्यन रेंज। तो विंध्या की अगर बात करें तो पीक ऑफ गुडविल, यानी कि सद्भावना शिखर जिसको हिंदी में बोलते हैं और इंग्लिश में पीक ऑफ गुडविल, सद्भावना शिखर, इसकी हाईएस्ट पीक है। इसकी अगर हम हाइट की बात करें तो ये धूपगढ़ से भी कम है, रफली 752 मीटर्स। और अगर हम साउथ इंडिया की हाईएस्ट पीक की बात कर लें, साउथ इंडिया की हाईएस्ट पीक, ठीक है, जो कि वेस्टर्न घाट की भी यानी पश्चिमी घाट की भी सबसे ऊंची चोटी है, और वो है अनाई मुडी, अनाई मुडी जो कि अनामलाई पहाड़ियों में स्थित है। ये चोटी है जो पहाड़ियों में एक स्थित है, मतलब ऐसे बहुत सारी ये होंगी, ये अनामलाई है, ठीक है, अनामलाई, उसमें से जो सबसे ऊंची है ये मान लो ये ये अनाई मुडी हो गई, ठीक। इसकी अगर हम हाइट की बात करें 2695 मीटर इसकी हाइट है। अगर हम इंडिया की ओवरऑल इंडिया की बात करें, पूरे इंडिया की हाईएस्ट पीक कौन सी है, तो ये कंचनजंगा है, कंचनजंगा है। और इसकी हाइट की अगर हम बात करें कितनी है, 8586 मीटर है। और अगर अंडमान एंड निकोबार की हाईएस्ट पीक की बात कर लें तो ये सैडल पीक है, ये ध्यान रखना। वैसे तो जब अंडमान निकोबार पे क्वेश्चन आएगा वहाँ पे हम 9 डिग्री चैनल, सॉरी 9 तो वहाँ लक्षद्वीप में है, 10 डिग्री चैनल, ठीक है, डंकन पैसेज, वो सब देखेंगे अंडमान निकोबार के डिफरेंट आइलैंड, तो वहाँ पे भी मैं पढ़ाऊंगा सैडल पीक। बट अभी क्योंकि सारी पीक्स कर रहे हैं तो हमने सारी पीक्स कर ली हैं यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट वाली हैं। और एक और है that is Aravalli की, अरावली की हाईएस्ट पीक है गुरु शिखर, ठीक है, जो कि माउंट अबू हिल्स पे लोकेटेड है, जहाँ पे आपके दिलवाड़ा जैन टेम्पल्स भी लोकेटेड है, माउंट अबू की हिल्स पे लोकेटेड है ये। Question eighteenth, which of the following is not a protozoan? निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटोजोअन नहीं है? यूग्लेना, अमीबा, स्काइफा या फिर प्लाज्मोडियम। तो प्रोटोजोआ नहीं है अगर हम बात करें तो स्काइफा नहीं है।
ठीक है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये अमीबा है। अमीबा के ये ऐसे पैर, इनको बोलते हैं सीडोपोड्स, जिनको हम बोलते हैं सीडो का मतलब होता है फॉल्स और पॉड का मतलब फीट, फॉल्स फीट। ये क्यों फॉल्स फीट निकाल लेते हैं? बिकॉज कहीं पे भी इनको कुछ भी इस तरह से दिख जाएगा फॉरेन पार्टिकल, तो उसको एंगल्फ करने के लिए, उसको खाने के लिए ये अपने इस तरह से पैर बढ़ा देंगे और उसको अपने <laughs> खोपचे में ले लेंगे। ठीक है, कनपुरिया लैंग्वेज बोले तो मतलब इसको अपने अंदर ले लेंगे, ये जो बोल सकते हैं ये जो फॉरेन पार्टिकल है, ठीक है, और इसको कर लेंगे डाइजेस्ट एंड देन कर देंगे इंजेस्ट, फिर इसको बाहर निकाल देते हैं। ठीक, जैसे आप ये देख रहे हैं फूड वैक्यूल्स जो हैं, ये कोई फॉरेन पार्टिकल ही रहा होगा जिसको अमीबा ने खाया। अमीबा में ध्यान रखना आपका किस तरह का एसेक्सुअल फॉर्म ऑफ रिप्रोडक्शन होता है, दैट इज बाइनरी फिजन। ध्यान रखना इसमें इस फॉर्म का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, बाइनरी फिजन। ठीक है, ये होता है यूग्लेना, जहाँ पे हमें फ्लैगलम देखने को मिलता है, जैसे बैक्टीरियल फ्लैगलम देखा था ना, तीन पार्ट थे, वैसे ये फ्लैगलम होता है यूग्लेना, ये भी प्रोटोजोआ है। ठीक है, एंड यहाँ पे अगर हम बात करें तो स्काइफा एक प्रोटोजोआ नहीं है। प्लाज्मोडियम की अगर बात करें तो ये वही प्रोटोजोआ है जिसकी वजह से मलेरिया नाम की बीमारी होती है। इसमें अगर हम बात करें तो इसमें मल्टीपल फिजन होता है, जैसे हमने देखा था ना उसमें, इसमें अमीबा में बाइनरी फिजन हो रहा था, इसमें मल्टीपल फिजन होता है, मल्टीपल फिजन, इसमें एसेक्सुअल फॉर्म ऑफ रिप्रोडक्शन होता है। आगे बढ़ते हैं question number nineteen, the origin of most of the classical dance forms of India is, Bharat के अधिकांश शास्त्रीय नृत्यों की उत्पत्ति पढ़ चुके हैं, ये हमारे हमें पता ही है नाट्यशास्त्र है, जिसको कि फिफ्थ वेद के नाम से जानते हैं, पांचवें वेद के नाम से जानते हैं। और नाट्यशास्त्र की अगर बात करें इसको किसने कंपोज किया था, तो भरत मुनि जी ने कंपोज किया था। इसमें इसमें हमें बहुत सारी चीज़ें जानने को मिलती हैं, जैसे कि दो form of generally style dancing होती हैं, लास्य और तांडव। लास्य होती है भाई जो भगवान पार्वती जी को सिंबलाइज करती है, एंड तांडव हमारे भगवान शिव को। क्लासिकल डांस फॉर्म की अगर हम बात करें तो कितने होते हैं हमारे अकॉर्डिंग टू संगीत नाटक अकेडमी आठ होते हैं। ठीक है, कथक यूपी, कथकली केरल, मोहिनीअट्टम केरल, आपका ये भरतनाट्यम तमिलनाडु, देन आपका कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, मणिपुरी मणिपुर, ओडिसी उड़ीसा, एंड जो लास्ट है हमारा, जो सबसे लास्ट में संगीत सॉरी संगीत नाटक बोल रहा हूँ, जो सबसे लास्ट में संगीत नाटक अकेडमी ने जो जोड़ा था दैट वाज सत्तरिया, जो कि कहाँ का है ये आप कमेंट बताएंगे, जिससे एसोसिएटेड है भावना अंकिया नाट, इसके फॉर्म्स हैं भावना अंकिया नाट, और गुरु शंकर देव इसके मेन गुरु कंसिडर किए जाते हैं, गुरु शंकर देव। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है आठ हो गए। आगे बढ़ते हैं question number last twentieth, according to the census of India 2011 which group of states have a very high percentage of the rural population. Bharat की जनगणना 2011 के अनुसार किस समूह के राज्यों में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत बहुत अधिक है, कहाँ पे अधिक है? अब मैंने आपको ये चीज़ पहले ही बताई थी कि जब आप परसेंटेज टर्म्स में बात करते हो तो छोटे को कंसिडर किया जाता है एरिया वाइज, जो एरिया वाइज छोटा होगा वो परसेंटेज में हमें ज़्यादा निकाल के देता है। इस पूरे कॉन्सेप्ट को मैं पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूँ आपको। यहाँ पे जो सही आंसर होगा, आप सोच खुद ही सोचिए, सिक्किम जो है हमारा भारत का सबसे छोटा राज्य है गोवा, उसके बाद अगर हम देखें पॉपुलेशन वाइज तो सिक्किम है, लेकिन ये छोटा है, ठीक है।
तो वैसे गोवा तो होगा बट उड़ीसा यहाँ पे जो है थोड़ा सा बड़ा है और पॉपुलेशन यहाँ पे उतनी है नहीं, तो आंसर यहाँ पे अगर हमें जो पेयर छांटना है तो बिहार और सिक्किम होगा, बिकॉज हमें पता है बिहार में भर के पॉपुलेशन है, यहाँ की पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज़्यादा है। पॉपुलेशन डेंसिटी का मतलब ये है कि पर हज़ार स्क्वायर किलोमीटर में कितने लोग रह रहे हैं, यानी कि क्षेत्रफल कम है और लोग बहुत ज़्यादा रह रहे हैं बिहार में, ठीक है। अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा रूरल पॉपुलेशन इंडिया में कहाँ रहती है, सबसे ज़्यादा अर्बन पॉपुलेशन इंडिया में कहाँ रहती है, तो रूरल पॉपुलेशन ध्यान रखना ये उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा रहती है और अर्बन महाराष्ट्र में। ये महाराष्ट्र में मैं एब्सोल्यूट टर्म्स में बता रहा हूँ, अगर अर्बन में परसेंटेज के टर्म्स में पूछ लेगा तो आंसर गोवा हो जाएगा। तो ये चीज़ ध्यान रखना कि रूरल में सबसे टॉप पे यूपी रहता है और अर्बन में सबसे टॉप पे महाराष्ट्र रहता है, लेकिन परसेंटेज टर्म्स में गोवा रहेगा टॉप पे, और महाराष्ट्र के बाद आता है आपका तमिलनाडु, ठीक। तो आज का सेशन यहीं पे खत्म होता है और बाकी 2011 का सेंसस है उसके रिगार्डिंग आप सारी चीज़ें रिवाइज कर सकते हैं। जैसे कि चलिए आपको रिवाइज करवाता हूँ। सेंसस ऑफ इंडिया पहला अठारह सौ बहत्तर हुआ था मेयो के टाइम पे, ठीक है। Father of Indian census Henry Walter. पहला जो सेंसस कमिश्नर था हेनरी प्लॉडेन था, जो 1881 में जिसने एक सेंसस कंडक्ट करवाया था रिपन के टाइम पे, जिनको father of local self government बोलते हैं, ठीक है। और, और अच्छा ये बताइए कि ये जो 2011 का सेंसस था वो कितने नंबर का सेंसस था, जिसका थीम था our census our future, our census our future इसका थीम था, और ये कितने कौन से नंबर का सेंसस था ये। तो आज का सेशन होता है यहीं पे ख़त्म। बाकी इसकी पीडीएफ आपको PARMAR SSC का जो Telegram Channel है वहाँ पे मिल जाएगा, जहाँ पे डेली क्विजेस भी होती हैं, उनको भी साथ साथ अटेम्प्ट करते रहें। और इसके अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं तो परमार अकेडमी ऐप पे जाके कोर्सेज सेक्शन में जाके वहाँ पे पीडीएफ कोर्स ब्रैकेट में पार्ट 3 जो लिखा होगा वहाँ से आप सब्सक्रिप्शन बेसिस पे नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।